तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। फाइनली आज के इस वीडियो में हम लोग उर्दू में मजमून लिखना सीखने वाले हैं। जी हाँ, और मजमून लिखने को आप लोगों के एग्ज़ाम में पाँच नंबर का नहीं बल्कि आठ नंबर का आता है। जी हाँ, अगर आप लोगों को उर्दू में मजमून लिखना बेहतरीन ढंग से आता है तो समझिए कि आप लोगों के मुट्ठी में पाँच नहीं बल्कि आठ नंबर पूरे का पूरा आ जाने वाला है। आठ नंबर आप लोगों के मुट्ठी में तो पक्का है कि आ ही जाएगा, लेकिन किस तरह से लिखें कि एक नंबर भी ना कटे, क्या है हंड्रेड परसेंट सही तरीका उर्दू में मजमून लिखने का, एकदम ज़बरदस्त ट्रिक मैं आप लोगों को बताऊंगी, एकदम हंड्रेड परसेंट सही और आप यूँ कह सकते हैं आउटस्टैंडिंग ट्रिक, जिस ट्रिक का यूज़ करके आप बिल्कुल आसान तरीके से उर्दू में मजमून लिख सकते हैं। ठीक है, उसके साथ साथ कौन कौन से इम्पॉर्टेंट टॉपिक है जो कि आप लोगों के एग्ज़ाम में, मतलब कौन कौन से वो इम्पॉर्टेंट टॉपिक है जिसके ऊपर मजमून लिखने के लिए आ सकता है आप लोगों के एग्ज़ाम में, वो सभी इम्पॉर्टेंट टॉपिक मैं आप लोगों को बता दूंगी। ठीक है, और क्योंकि ये आठ नंबर का आप लोग के एग्ज़ाम में पूछा जाता है तो कितने शब्दों में लिखना है, कितने पेज में लिखना है, ये सभी सवालों का जवाब मिलेगा। मतलब समझिए कि कंप्लीट आप लोग उर्दू में मजमून लिखना सीख जाने वाले हैं। ठीक है, तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अंत तक बिना स्किप किए देखिएगा ताकि हर एक पॉइंट ध्यान से आप लोग को समझ में आ जाए और सब कुछ क्लियर हो जाए और पूर्ण रूप से आप लोग तैयार हो जाए उर्दू में मजमून लिखने के लिए और आठ नंबर अपने मुट्ठी में पाने के लिए। So now without any delay let's go to start. सबसे पहले समझते हैं कि मजमून निगारी देखिए किसे कहते हैं। मजमून जिसको इंग्लिश में कहा जाता है एसे और हिंदी में कहा जाता है निबंध। मजमून आप लोग जानते होंगे, किसी भी टॉपिक के बारे में पूरी जानकारी लिख कर बता देना ही क्या कहलाता है, मजमून, एसे या फिर निबंध कहलाता है। हिंदी में कहते हैं हम लोग एसे और सॉरी हिंदी में कहते हैं हम लोग निबंध और इंग्लिश में कहते हैं हम लोग एसे। जिस तरह इंग्लिश में एसे लिखने के लिए आता है, हिंदी में निबंध लिखने के लिए आता है, बिल्कुल उसी तरह उर्दू में भी मजमून लिखने के लिए आता है, कोई फ़र्क नहीं है, बस लैंग्वेज का अंतर है। ठीक है, उसी तरह इंग्लिश में एसे लिखने को essay writing कहते हैं, हिंदी में निबंध लिखने को निबंध लेखन कहते हैं, बिल्कुल उसी तरह उर्दू में हम लोग मजमून लिखने को मजमून निगारी कहते हैं। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि मजमून निगारी किसे कहते हैं। मजमून लिखने को ही क्या कहा जाता है, मजमून निगारी या फिर मजमून नवेसी कहा जाता है। समझते हैं मजमून निगारी किस तरह से करें, मतलब किस तरह से आप लोग मजमून लिखें कि फुल मार्क्स आप लोगों को मिल जाए, एक नंबर भी ना कटे, एक मार्क्स भी ना कटे। वैसे जो बड़े बड़े लेखक होते हैं उनका मजमून लिखने का तरीका अलग होता है, उनकी मजमून निगारी अलग होती है, वो हर एक चीज़ को ध्यान में रखते हुए मजमून लिखते हैं, Urdu grammar को ध्यान में रखते हुए, मतलब उर्दू कवायद को ध्यान में रखते हुए और अच्छे अच्छे लफ्ज़ों का यूज़ करते हुए वो लोग मजमून लिखते हैं। लेकिन अभी आप लोग एग्ज़ाम देने वाले, एग्ज़ाम हॉल में बैठकर मजमून लिखेंगे तो किस तरह से लिखेंगे कि एक नंबर भी ना कटे, वो मैं तरीका बताने वाली हूँ हंड्रेड परसेंट ट्रिक के साथ, एकदम ज़बरदस्त ट्रिक है, समझिए यहाँ पर। और हाँ, जैसा कि आप सभी लोगों का बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहा था कि मैम आप Digital Board ले लीजिए, Digital Board ले लीजिए, तो फाइनली Digital Board लेने से संबंधित एक अपलोडेड वीडियो के माध्यम से मैं अपनी सारी बातें रख दी हूँ। अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखा है तो ज़रूर देख लीजिए, उसमें मैं सहयोग की ही बात की हूँ, क्योंकि Digital Board का जो बजट है वो हमारे बजट से काफ़ी ज़्यादा है। इस वजह से मैं आप सभी लोगों से सहयोग चाहती हूँ। स्क्रीन पर आप लोगों को क्यू आर कोड और हमारा अकाउंट नंबर ही दिख रहा होगा। आप लोगों को अपने हिसाब से जितनी भी इच्छा करे आप लोग हमें सहयोग ज़रूर करें। हालांकि जब से वीडियो अपलोड हुआ है काफ़ी सारे लोगों ने सहयोग करना शुरू कर दिया है और इसके लिए आप सभी लोगों को मैनी मैनी thanks. लेकिन अगर आपने सहयोग नहीं किया है तो मैं आप सभी लोगों से कहना चाहती हूँ कि आप लोग सहयोग करें और सहयोग का भागीदार बने, ताकि ये Digital Board लेना हमारे लिए ज़्यादा आसान हो सके और बहुत ही कम समय में Digital Board लग सके और एजुकेशन सिस्टम को और भी मजबूत बनाया जा सके। चलिए स्टार्ट करते हैं और मुद्दे पर आते हैं, समझते हैं कि urdu me mazmoon kaise likha जाता है। urdu me mazmoon likhne का ट्रिक मैं यहाँ पर लिख दी हूँ, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। इस ट्रिक में सात बातें हैं, जैसा कि आप लोग एक गाना सुने होंगे, सात समुंदर पार मैं तेरे पीछे पीछे आ गई, तो सात समुंदर से सात बातें आप लोगों को याद रखना है। ये सात बातें हैं क्या, देखिए यहाँ पर लिख दी हूँ बोर्ड पर। सबसे पहला पॉइंट है क्या, क्यों, दूसरा है क्यों, तीसरा है कैसे, चौथा है कब, पांचवा है कहाँ, छठा है फ़ायदा और सातवां है नुकसान। यानी कि ये सात बातें हैं जो एक एक करके आप लोगों को अपने आप से पूछनी है। जिस भी टॉपिक के ऊपर आप लोगों को मजमून लिखना है ना, निबंध लिखना है, उस टॉपिक को उठा लीजिए और एक एक करके ये सभी सवाल अपने आप से पूछिए, ऑटोमेटिकली आप लोगों के अंदर से जवाब भी निकल कर आएगा। जी हाँ, बहुत ही ज़बरदस्त ये ट्रिक है, आप लोग इस ट्रिक को एक बार आजमा कर ज़रूर देखें। जैसे कि एक टॉपिक उठा लेते हैं ईद, ठीक है, मान लीजिए आप लोगों के एग्जाम में क्वेश्चन पूछ दिया कि ईद पर मजमून लिखने के लिए, तो ईद एक टॉपिक उठा लीजिए, ईद पर आप लोगों को मजमून लिखना है। अब ये सातों सवाल आप लोग एक एक करके अपने आप से कीजिए। ईद क्या है, सबसे पहला पॉइंट क्या है, क्या यानी कि व्हाट, ईद क्या है, अपने आप से जवाब ढूंढिए कि ईद क्या है। आप लोग जानते होंगे, एटलीस्ट इतना तो जानते होंगे कि ईद मुसलमानों का एक त्यौहार है। तो बस इसी चीज़ को आप लोगों को क्या करना है, लफ्ज़ों को सजा कर लिख देना है। लिखेंगे कैसे, मैं आप लोगों को बता दे रही हूँ। ईद मुसलमानों का त्यौहार है, इतना तो आप लोग जानते हैं, बस इसी चीज़ को सजा कर लिख दीजिए, लफ्ज़ों को सजा कर, कि ईद मुसलमानों का सबसे अहम त्यौहार है। ईद के मानी खुशी के हैं, सारी दुनिया इस दिन को मनाती है। ईद दुनिया के सभी मुसलमानों को मोहब्बत और भाईचारगी का पैगाम देती है। देखिए कितने अच्छे तरीके से, बस इसी तरह लफ्ज़ों को सजा कर लिख देना है। एक एक करके इसी तरह सवाल करना है अपने आप से और अपने आप से ही जवाब ढूंढना है और जो भी जवाब मिले बस लफ्ज़ों को सजा कर लिख देना है। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल कीजिए, ईद क्यों मनाया जाता है? तो आप लोग जानते हैं कि ईद जब रमज़ान का तीस रोज़ा ख़त्म हो जाता है तो तीस रोज़े ख़त्म होने की खुशी में ही मनाया जाता है ईद। तो बस इसी चीज़ को लफ्ज़ों को सजा कर आप लोगों को लिख देना है।
ईद कैसे मनाया जाता है आप लोग जानते हैं। ईद के दिन सभी मुसलमान सुबह सवेरे उठते हैं, नहा धोकर नए नए कपड़े, साफ़ सुथरे कपड़े पहनते हैं और इत्र लगाकर ईद की नमाज़ पढ़ने के लिए जाते हैं। ये लंबा चौड़ा आप लोगों को अपने हिसाब से जो भी आप लोग ईद के बारे में जानते हैं, ईद कैसे मनाया जाता है, क्यों मनाया, हो सकता है कि आप लोग हमसे बेहतर जानते हो, बस लफ्ज़ों को सजाकर आप लोग इसी तरह लिख दिया करें, ठीक है। उसी तरह अगला सवाल क्या है, ईद कब मनाया जाता है? तो इसका तो आंसर यहीं पर दे दिया गया कि ईद तीस रोज़े, जब रमज़ान के तीस रोज़े ख़त्म हो जाते हैं तो उसके अगले दिन जो है ना तीस रोज़े ख़त्म होने की खुशी में मनाया जाता है। तो यहाँ पर अब वही चीज़ दोबारा लिखने की ज़रूरत नहीं है, इसको स्किप कर सकते हैं, ठीक है। अगला सवाल क्या है, ईद कहाँ मनाया जाता है? तो ईद कहीं आप घर पर मनाया जाता है, यहाँ तक कि मेले वगैरह लगते हैं गांव देहात में, आप लोग जानते होंगे। और ईद का, ईद की जो नमाज़ होती है मस्जिद या फिर ईदगाह या फिर कोई भी बड़ा खाली मैदान जहाँ पर ईद की नमाज़ पढ़ाई जाती है, वहाँ पर सभी मुसलमान भाई जाते हैं और ईद की दो रकात नमाज़ अदा करते हैं और फिर उसके बाद से खुतबा होता है और जैसे ही खुतबा ख़त्म होता है सभी मुसलमान भाई एक दूसरे के गले मिल जाते हैं, ठीक है ना, गले मिलकर मुबारकबाद देते हैं। और इस मिलन में छोटे बड़े का कोई अंतर नहीं होता है, सभी लोग बराबर होते हैं, एक दूसरे से गले मिलकर मुबारकबाद देते हैं। ये लंबा चौड़ा आप लोगों को लिख देना है। अब ईद के फ़ायदे क्या हैं? तो फ़ायदे यही हैं कि ये जो ईद का त्यौहार है सभी मुसलमान भाइयों को मोहब्बत और भाईचारगी का पैगाम देता है, ठीक है। ये लंबा चौड़ा जो भी आप लोगों को ईद का फ़ायदा सूझे, ईद का जो सबसे अहम पकवान होता है, ख़ास पकवान, भोजन आप यूँ कह सकते हैं, वो होता है सेवई, लच्छा सेवई आप लोग जानते होंगे। तो ये जो भी बात है आप लोगों को लिख देना है। और इस ईद के दिन सबसे ज़्यादा खुश बच्चे लोग होते हैं, जो बुज़ुर्ग लोग होते हैं वो बच्चे लोगों को त्योहारी के तौर पर कुछ पैसे देते हैं और वो पैसे पाकर बच्चे बहुत ज़्यादा मतलब खुशी से फूले नहीं समाते हैं। सबसे ज़्यादा खुश तो बच्चे ही होते हैं, नए नए कपड़े वगैरह देखकर, मेले वगैरह देखकर, ख़ास तौर से जो पकवान घर पर बनते हैं उस चीज़ को देखकर बहुत ज़्यादा खुश होते हैं। तो जो भी फ़ायदा है वो आप लोगों को ईद के बारे में बस लफ्ज़ों को सजा कर लिख देना है। नुकसान तो कुछ है ही नहीं ईद का, तो अगर नुकसान नहीं है तो छोड़ दीजिए, लेकिन कुछ कुछ ऐसे टॉपिक होते हैं जिसका नुकसान भी होता है, फ़ायदा भी होता है, और कुछ कुछ ऐसे टॉपिक होते हैं जिसका नुकसान ही सिर्फ होता है, फ़ायदा नहीं होता है। तो जो भी मतलब इसमें दिखाई दे, अगर फ़ायदा हो तो फ़ायदा लिख दीजिए, नुकसान हो तो नुकसान भी लिखिए, जितना लंबा हो सके उतना लंबा कीजिए। अब यहाँ पर बात आती है कि कितना लंबा लिखें। आठ नंबर का मजमून आता है लिखने के लिए एग्ज़ाम में, तो कितना, कितने शब्दों में लिखें और कितना लंबा लिखें, एक पेज का लिखें कि दो पेज का लिखें। तो देखिए यहाँ पर मैं आप लोगों को बता देना चाहती हूँ कि क्वेश्चन पेपर में ऑलरेडी लिखा रहता है, आठ नंबर का जो मजमून आता है लिखने के लिए, तो क्वेश्चन पेपर में लिख देता है कि हाँ आप ढाई सौ से ले तीन सौ शब्दों में लिख दें, ठीक है। लेकिन अगर आप लोग के क्वेश्चन पेपर में ना लिखा रहे कि इतना शब्दों में लिखिए, तो फिर मैं आप लोगों को बता दे रही हूँ कि आप लोगों को कम से कम दो पेज में लिखना है मजमून। अगर आप लोग लाइन छोड़ कर लिख रहे हैं, एक बार फिर से सुन लीजिए, अगर आप लोग लाइन छोड़ कर लिख रहे हैं उर्दू को, अगर आप लोग लाइन छोड़ कर लिख रहे हैं तो आप लोग कम से कम दो पेज में लिखिए। लेकिन अगर आप लोग बिना लाइन छोड़े लिखते हैं उर्दू, लाइन सटा सटा कर लिखते हैं, तो आप लोग कम से कम डेढ़ पेज में ज़रूर लिखिए। ठीक है, बस हो गया। नहीं तो क्वेश्चन पेपर में तो खुद लिखा रहता है कि हाँ इतना शब्दों में आप लोग को लिखना है, तो उतना शब्दों, अब ज़रूरी नहीं है कि एक एक करके शब्दों को गिनने गिनने लगे, ऐसा भी नहीं करना है। बहुत बेवकूफ़ लोग होते हैं जो कि इस तरह गिनते हैं एक एक शब्दों को, ऐसा भी आप लोग को नहीं करना है। दो पेज कम से कम लिख दीजिए, बात ख़त्म। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये सारी बात समझ में आ गई। ये सातों बातें, ये सातों सवाल जो है ना आप लोग को एक एक करके अपने आप से ही करनी है और एक एक करके जो भी जवाब मिले बस लफ्ज़ों को सजा कर लिख देना है। और इस तरह आप किसी भी टॉपिक के पीछे बहुत ढेर सारे शब्दों को लिखकर एक बहुत बड़ा मजमून खड़ा कर सकते हैं। ठीक है, चलिए एग्जाम्पल के तौर पर मैं यहाँ पर रमज़ानुल मुबारक यानी कि रमज़ान के ऊपर इसी ट्रिक का यूज़ करते हुए निबंध लिखी हूँ, यानी कि मजमून लिखी हूँ, आप लोग देख सकते हैं। अब मैं पढ़कर बताती हूँ और किस तरह से लिखा गया आप लोग ज़रा ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहला रमज़ान के ऊपर ये मजमून लिखा गया है ना, क्योंकि देखिए जिस आप लोग का फरवरी में एग्ज़ाम है ना, तो फरवरी में एग्ज़ाम आप लोगों का होने वाला है, तो फरवरी के जस्ट अगले महीने यानी कि मार्च में रमज़ान स्टार्ट है, तो हो सकता है कि आप लोगों के एग्ज़ाम में रमज़ान के ऊपर पूछ दे, मतलब मजमून लिखने के लिए, तो इसी वजह से डायरेक्ट मैं आप लोगों को रमज़ान के ऊपर मजमून लिख कर ही दिखा दी हूँ। ठीक है, तो देखिए रमज़ान के ऊपर ये मजमून लिखा गया है। रमज़ान टॉपिक को उठा लीजिए और सबसे पहला सवाल कीजिए कि रमज़ान क्या है। जब मैं अपने आप से सवाल की रमज़ान क्या है, तो जो मुझे मतलब मुझे जो भी जवाब मिला उसको बस मैं लफ्ज़ों को सजा कर लिख दी। और देखिए मैं क्या लिखी हूँ, रमज़ानुल मुबारक मुसलमानों के लिए एक नहायत मुतबरक और बेहतरीन महीना है। ठीक है, कितने अच्छे तरीके से लफ्ज़ों को सजा कर मैं लिख दी हूँ। आप लोग इसको कॉपी पर ज़रूर उतार लीजिएगा। हालांकि मतलब थोड़ी इस, थोड़ा स्पेस कम है, नहीं तो और भी लंबा मैं लिख सकती थी, कोई दिक्कत नहीं। आप लोग जितना लंबा चाहे उतना लंबा लिख सकते हैं। बस ये सातों सवाल एक एक करके आप लोगों को करना है और जवाब जो भी मिले लफ्ज़ों को सजा कर लिखते जाना है। रमज़ानुल मुबारक क्या है ये हो गया। अब अगला सवाल कीजिए, रमज़ानुल मुबारक क्यों, मतलब कि इस रमज़ान, ये जो रमज़ान का महीना है, ये रमज़ान का महीना जैसा कि यहाँ पर लिखा गया है रमज़ानुल मुबारक मुसलमानों के लिए एक नहायत मुतबरक और बेहतरीन महीना है। यानी कि एक रमज़ानुल मुबारक क्या है, महीना है। जिस तरह जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल महीना होता है, उसी तरह इस्लामी महीना है रमज़ान, रमज़ानुल मुबारक आप यूँ कह सकते हैं। तो रमज़ानुल मुबारक ये जो महीना है ये क्यों इतना बेहतरीन महीना है, इसको क्यों इतना अच्छा और इतना मुतबरक महीना माना जाता है? तो समझिए यहाँ पर, यही वह महीना है जिसमें अल्लाह ताला ने बंदों की हिदायत और तालीम व तरबियत के लिए अपनी आखिरी किताब कुरान मजीद नाजिल फरमाया। तो इसका जवाब मिल गया ना कि रमज़ानुल मुबारक ये जो महीना है ये क्यों इतना बेहतरीन महीना है। बस इसी चीज़ को लफ्ज़ों को सजा कर देखिए मैं कितने अच्छे तरीके से लिख दी हूँ। अब अगला सवाल कीजिए कि रमज़ानुल मुबारक कैसे कैसे इस महीने को गुजारा जाता है। तो देखिए मैं लिखी हूँ, इस महीने में मुसलमानों पर रोज़े रखना फ़र्ज़ करार दिया गया है, यानी कि इस महीने पूरे महीने रोज़ा रखा जाता है, रोज़े रखना फ़र्ज़ होता है, ठीक है। रोज़ा एक जिस्मानी इबादत है। सुबह सादिक से लेकर गुरूब आफ़ताब तक खाना पीना और दीगर बुराइयों से परहेज़ करना करने का नाम ही रोज़ा है। एक बार फिर से सुनिए, सुबह सादिक से लेकर गुरूब आफ़ताब तक खाना पीना और दीगर बुराइयों से परहेज़ करने का नाम ही क्या है, रोज़ा है। यानी कि सुबह से लेकर शाम तक, जब तक सुबह यानी कि जब सूरज निकलता है उस वक्त से लेकर शाम जब तक सूरज ढलता नहीं है तब तक आप लोगों को ना कुछ खाना है ना पीना है और जितनी भी तमाम बुराइयां हैं उसे परहेज़ करना है, ठीक है। तो इसी चीज़ का नाम क्या रखा गया है, रोज़ा रखा गया है। पूरे महीने में इस्लामी ज़िंदगी की झलक नज़र आती है, ये तो बिल्कुल बात सही लिखा गया है। पूरे महीने में, ये रमज़ान का जो महीना होता है, पूरे महीने में इस्लामी ज़िंदगी की झलक नज़र आती है, क्योंकि सभी लोग रोज़ा रखते हैं और शाम को इफ्तार होता है। तो ये बहुत मतलब वाकई में अब आप लोग देख सकते हैं कि कितने अच्छे तरीके से लफ्ज़ों को सजा कर लिखा गया है। इसी तरीके से आप लोगों को भी बेहतरीन ढंग से सजा कर लिखना है, ठीक है। अगला सवाल देखिए, रमज़ानुल मुबारक कब कब मनाया, मतलब ये कब है, तो ये तो खुद एक महीना है, तो ये सवाल सूट नहीं कर रहा है। तो जो सवाल सूट नहीं कर रहा है ना उस टॉपिक के ऊपर उसको छोड़ दीजिए, स्किप कर दीजिए। कहाँ रमज़ानुल मुबारक कहाँ मनाया जाता है, ये तो उसका सवाल होगा नहीं, ये दोनों क्वेश्चन को स्किप कर दीजिए। और रमज़ानुल मुबारक का फ़ायदा क्या है, जी हाँ फ़ायदा हो जाएगा, फ़ायदा तो बहुत कुछ है। देखिए मैं फ़ायदा लिख दी हूँ। अल्लाह ताला ने इस महीने में रोज़ादारों को फ़राइज़ व नवाफिल का सवाब कई गुना ज़्यादा देने का वादा फरमाया है। अल्लाह के नेक बंदे हुसूल सवाब के लिए रोज़ा रखने के साथ साथ तिलावत कुरान, नमाज़ तरावी, शब कदर की शब बिदारी और एतिकाफ़ वगैरह में बज़ौक़ शौक़ हिस्सा लेते हैं। जिस्मानी और रूहानी पाकी हासिल करने के साथ साथ माली इबादत यानी कि ज़कात, फ़ितरा व सदक़ात भी इस महीने, इस मुबारक महीने में करते हैं। यानी कि जो भी ज़कात, फ़ितरा, सदक़ात वगैरह है, ये सब किया जाता है इस महीने में सवाब हासिल करने के लिए, ताकि आम दिनों के मुकाबले आम दिनों के मुकाबले में नेकियों का सवाब ज़्यादा मिले। यानी कि ज़कात, फ़ितरा, सदक़ात वगैरह किया जाता है ताकि आम दिनों के बाकी जितने भी दिन होते हैं उनके मुकाबले में नेकियों का सवाब ज़्यादा मिले। क्योंकि इसमें, इस महीने में अल्लाह ताला का फ़रमान क्या है, अल्लाह ताला का फ़रमान है कि इस महीने में रोज़ेदार जितने भी हैं और जो भी वो रोज़ा रखते हैं और जो भी अपने फ़र्ज़ को अदा करते हैं और जितनी भी नेकियां करते हैं उसका सवाब कई गुना ज़्यादा मिलता है। तो इस वजह से जितने भी मुसलमान भाई हैं वो रोज़ा रहते हैं इस महीने में।
और उसके बाद से फ़ितरा सदक़ात वगैरह करते हैं ताकि आम दिनों के मुकाबले में नेकियों का सवाब कई गुना ज़्यादा मिले। तो इससे भी आगे आप लोग लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। बहुत ही अभी बात है रमज़ान के ऊपर, आप लोग बहुत ढेर सारी बात है लिख सकते हैं। अभी रमज़ान के महीने में जो लोग रोज़ा रखते हैं, रोज़ा रखने का मतलब ये नहीं कि सिर्फ भूखे रहो। रोज़ा रखने का मतलब होता है कि जितनी भी बुराइयां हैं सभी बुराइयों से परहेज़ करो। खाना पीना और देगर बुराइयों से परहेज़ करने का नाम ही क्या है, रोज़ा है, ठीक है। मैं देखी हूँ कि बहुत सारे लोग रोज़ा मतलब रोज़ा रखते हैं तो रोज़ा रखने के बाद मोबाइल वगैरह, रील्स वगैरह, फिल्म वगैरह देखते हैं, ठीक है, झूठ वगैरह बोलते हैं। तो रोज़ा रखने से फ़ायदा ही क्या? अल्लाह ताला ख़ुद फरमाता है कि अगर तुम सिर्फ भूखे रह, खाना पीना छोड़कर और बाकी दीगर बुराइयाँ करते हो रोज़ा के नाम पर, तो फिर तुम्हारे भूखे रहने से कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है, मतलब वो रोज़ा कबूल ही नहीं होती है। तो ये ढेर सारी बात आप लोग लिख सकते हैं। अगर बात करें रमज़ानुल मुबारक के नुकसान की, सातवें पॉइंट की, कि डिसएडवांटेज क्या है रमज़ान का, तो मुझे तो यहाँ पर रमज़ान का कोई नुकसान नहीं दिख रहा है, क्योंकि रमज़ान से सिर्फ फ़ायदा ही फ़ायदा होता है। आप लोग सोचिए ज़रा, रमज़ान का नुकसान क्या हो सकता है? रमज़ान का तो कोई नुकसान ही नहीं है। हाँ, एक नुकसान है जो कि ये बहुत बड़ा भी नहीं है, छोटा सा आप यूँ कह सकते हैं कि अगर औरत अपने हस्बैंड यानी कि शौहर के मना करने के बावजूद भी रोज़ा रखती है तो फिर वो रोज़ा कबूल नहीं माना जाता है, फ़राइज़ नहीं माना जाता है। ये मैं नहीं बोल रही हूँ, बहुत सारे मौलाना भी कहते हैं, ठीक है। तो ये आप यूँ कह सकते हैं कि नुकसान है। हालांकि शौहर को भी, अगर शौहर देख रहा है कि हमारी वाइफ हेल्दी है तो फिर मना हो सकता है। अब जो भी शौहर सोचकर, जो भी सोचकर वो मना कर रहा हो, अगर मना करने के बावजूद अगर औरत रोज़ा रखती है तो वो रोज़ा कबूल नहीं माना जाता है, ऐसा बहुत सारे मौलाना भी कहते हैं, ठीक है। तो एक ये नुकसान के तौर पर आप लोग लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो आप लोग देख सकते हैं कि इसी ट्रिक का यूज़ करके मैं रमज़ानुल मुबारक इस टॉपिक के ऊपर इतना लंबा चौड़ा मजमून लिखकर खड़ा कर चुकी हूँ, और आप लोग चाहें तो इससे लंबा भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो बस इसी ट्रिक आप लोग को यूज़ करना है। अब एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं, एक और टॉपिक ले लेते हैं, जैसे कि ताजमहल। एक ताजमहल टॉपिक ले लेते हैं। मान लीजिए आप लोग के एग्जाम में क्वेश्चन पूछ दिया कि ताजमहल के ऊपर मजमून लिखिए, तो कैसे आप लोग लिखेंगे? इसी ट्रिक का यूज़ करेंगे। ताजमहल क्या है अपने आप से पूछिए, तो जवाब मिलेगा कि ताजमहल एक मकबरा है, महल है। दुनिया के सात अजूबे में से पहला अजूबा है ताजमहल, जिसे मुमताज़ महल के नाम से भी जाना जाता है। तो ये लिख सकते हैं। ताजमहल क्यों बनवाया गया? तो ताजमहल जो है मुग़ल बादशाह शाहजहाँ ने अपनी बेगम मुमताज़ महल की याद में बनवाया था। सॉरी, मुमताज़ की याद में, उनकी वाइफ का नाम था मुमताज़, तो वो मुमताज़ की याद में बनवाए थे, क्योंकि मुमताज़ जो थी उनका मतलब उनका आखिरी वक्त चल रहा था, मरने वाली थी, उनका इंतकाल होने वाला था, तो उस वक्त अपने शौहर से कही थी कि हमारे याद में कोई कुछ ऐसा बनवाइए कि रहती दुनिया तक मतलब हमारी मोहब्बत की निशानी बाकी रहे। तो इस वजह से जो है ना, मुग़ल बादशाह शाहजहाँ ने अपनी बेगम की याद में जो है ताजमहल बनवाए। अगला सवाल पूछिए कि ताजमहल कैसे बनवाया गया? तो आप लोग जानते हैं ताजमहल को बनवाने के लिए 18 करोड़ रुपए खर्च हुए थे, ठीक है। बीस हज़ार मज़दूर मिलकर इस ताजमहल को बनाए थे और कितने सोलह साल, सॉरी हाँ सोलह साल में ही बनकर तैयार हुआ था। सोलह साल में ये ताजमहल बनकर तैयार हुआ था। तो जो भी हो सकता है कि आप हमसे ज़्यादा जानते हो, तो वो आप लोग लंबा चौड़ा लफ्ज़ों को सजाकर लिख दें, लंबा चौड़ा आप लोग लिख सकते हैं, ठीक है। बस ये ट्रिक का यूज़ कीजिए और इस ट्रिक का यूज़ करके आप लोग किसी भी टॉपिक के पीछे ढेर सारी बातों को लिखकर एक बड़ा और लंबा मजमून खड़ा कर सकते हैं। ताजमहल कब बनवाया गया, अगर आप लोग को नहीं पता है ना, आंसर नहीं भी पता है तो बस इतना लिख दीजिए कि ताजमहल बहुत पहले बनवाया गया था, ठीक है। बस जिस क्वेश्चन का आंसर आप लोग को नहीं पता है, कोशिश कीजिए कि उसको आप लोग थोड़ा कम ही लिखें, लेकिन जिस क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को एकदम बेहतरीन ढंग से पता है, अच्छे से पता है, उसको एकदम लंबा चौड़ा सजा कर लिखिए ताकि आपका मजमून लंबा हो। आगे बढ़ते हैं। हालांकि ताजमहल कब बनवाया गया था? सोलह सौ तिरपन में ही शायद बनवाया गया था। आगे बढ़ते हैं। ताजमहल कहाँ बनवाया गया ये तो आप लोग जानते हैं। ताजमहल कहाँ वाक़ है? तो ताजमहल वाक़ है कहाँ है ताजमहल? तो आगरा में है, यमुना नदी के किनारे। तो लिख दीजिए जितना भी, मतलब जो भी आप जानते हैं ताजमहल के बारे में, लंबा चौड़ा लिखिए। और ताजमहल का फ़ायदा क्या है? तो फ़ायदा भी बहुत मतलब है। ताजमहल जितने भी इस दुनिया के तारीख़ साज हैं यानी कि इतिहासकार, तो ताजमहल होने की वजह से उस जगह के बारे में, उस जगह के इतिहास के बारे में जानने का जो अहमियत हासिल हुई है वो ताजमहल के वजह से ही हुई है। क्योंकि जितने भी बड़े बड़े इतिहासकार हैं, तारीख़ साज है, वो उस जगह के बारे में जानने में दिलचस्पी लेते हैं। तो सिर्फ किसके वजह से? ताजमहल की वजह से। तो ये हो गया फ़ायदा ताजमहल का। और यहाँ तक कि अलग अलग देश विदेश से लोग आते हैं इंडिया में ताजमहल को देखने के लिए। सात अजूबे में से पहला अजूबा है ताजमहल, जो कि भारत देश में है, तो भारत देश का नाम सबसे पहले आता है, ठीक है। ये गर्व की बात है, तो ये भी फ़ायदा है। देश विदेश के लोग आते हैं, टिकट वगैरह कटाते हैं, तो इससे भारत को ही फ़ायदा होता है। तो जो भी आप लोग को फ़ायदा समझ में आए आप लोग फ़ायदा लिखिए। नुकसान क्या हो सकता है? तो ताजमहल का तो मुझे खैर नुकसान नहीं दिख रहा है। हाँ, एक नुकसान है कि ताजमहल जहाँ पर वाक़ है वहाँ पर लगातार लोगों की संख्या बढ़ रही है, तादाद लोगों की बढ़ रही है, जिसके वजह से पॉल्यूशन बढ़ रहा है। और पॉल्यूशन बढ़ रहा है तो ग्लोबल वार्मिंग बढ़ेगा, और ग्लोबल वार्मिंग बढ़ेगा तो आप लोग जानते हैं ज़मीन का यानी कि पृथ्वी का जो दर्जा हरारत है, टेम्परेचर, वो बढ़ेगा और इसके वजह से मौसम में तब्दीली आएंगी यानी कि परिवर्तन आएगा। और उस जगह का जो आप यूँ कह सकते हैं मौसम है वो हमेशा गर्म रहेगा। तो ये है नुकसान। आप लोग को जो भी नुकसान दिखाई दे वो नुकसान आप लोग लिख दीजिए। तो आप लोग देख सकते हैं ताजमहल के पीछे मैं कितना लंबा चौड़ा बातें बोल दी, ये सातों सवाल एक एक करके मैं। मजमून लिखने का कोई आसान ट्रिक नहीं है, मजमून लिखना तो काफ़ी टफ होता है, लेकिन आप लोगों को पूरा फुल मार्क्स मिल जाए, आठ नंबर आप लोगों के मुट्ठी में आ जाए, इस बात को ध्यान में रखते हुए ये मैं ट्रिक तैयार की हूँ। ऐसा ट्रिक आप लोग को यूट्यूब पर कहीं नहीं मिलेगा, पूरा यूट्यूब खंगाल डालिए, ठीक है ना, सिर्फ हमारे ही प्लेटफॉर्म से ऐसा ट्रिक आप लोग को मिल सकता है। ये बहुत ही सोच समझ कर मैंने ट्रिक बनाया है, तो हो सकता है कि आप लोग को स्टार्टिंग में अभी ये ट्रिक उतना अच्छा ना लगे, लेकिन आप, आप एक बार यूज़ तो ज़रूर करें और तब आप लोग देखेंगे कि वाकई में बहुत ही अच्छा ट्रिक है, क्योंकि मजमून लिखना काफ़ी टफ होता है, लेकिन इसको आसान बनाने के लिए मैं ट्रिक बताई हूँ। और ये सात तो सवाल आप लोग को एक एक करके करना है और इस पर आप लोग को लंबा चौड़ा आप आसानी से मजमून लिख सकते हैं। आप एक बार इसका यूज़ ज़रूर करें, ठीक है। अब आइए समझते हैं कि इस साल यानी कि 2024 में जो आप लोगों का एग्ज़ाम होने वाला है उसमें किस किस टॉपिक के ऊपर मजमून लिखने के लिए बोल सकता है, इंपॉर्टेंट टॉपिक कौन कौन से हैं। तो यहाँ पर मैं आप लोग को बता देना चाहती हूँ कि त्यौहार जितने भी है ना, त्यौहार में से किसी ना किसी एक त्यौहार पर पक्का है कि मजमून लिखने के लिए आता है। तो मैं यहाँ पर आप लोग को बताना चाहती हूँ कि त्यौहार में से कोई ना कोई एक त्यौहार पर मजमून लिखने के लिए पक्का है कि आएगा। आप लोग के एग्ज़ाम के जस्ट बाद रमज़ान पढ़ने वाला है, तो या तो रमज़ान दे सकता है, या तो ईद दे सकता है, नहीं तो शब कदर दे सकता है, नहीं तो मुहर्रम दे सकता है, ठीक है, नहीं तो आप यूँ कह सकते हैं कि बकरीद दे सकता है। तो त्यौहार में से कोई एक त्यौहार पर तो पक्का है कि मजमून लिखने के लिए आएगा ही। उसके अलावा बात कर लें, मौसम पर ज़रूर आएगा, या तो गर्मी के मौसम पर, नहीं तो बरसात के मौसम पर, ठीक है। एक हो सकता है तालीम पर आ जाए, ठीक है, तालीम यानी कि शिक्षा के ऊपर मजमून लिखने के लिए एक ग्लोबल वार्मिंग पर आ सकता है। तो जो जितना भी मैं टॉपिक बता रही हूँ ना, ये सभी टॉपिक को लिख लीजिए, सभी टॉपिक को लिख लीजिए और इसके ऊपर आप लोग मजमून अपने आप से ही इसी ट्रिक का यूज़ करते हुए लिखिएगा। समझिए कि आप लोगों का होमवर्क है। अभी मैं जितना भी बताई टॉपिक, जैसे कि हो गया तालीम हो गया, रमज़ान हो गया, ईद हो गया, मुहर्रम हो गया, बकरीद हो गया, शब कदर हो गया, ये सभी टॉपिक लिख लीजिए जो जो मैं आप लोग को बता रही हूँ। गर्मी का मौसम हो गया, बरसात का मौसम हो गया, ये सभी टॉपिक लिख लीजिए और इसी ट्रिक का यूज़ करते हुए आप लोग को हर एक टॉपिक के ऊपर मजमून लेकर खड़ा करना है उर्दू में, ठीक है। हालांकि इस ट्रिक का यूज़ आप लोग हिंदी और इंग्लिश में भी कर सकते हैं। जी हाँ, ये एक ऐसा ट्रिक है जिसका यूज़ आप किसी भी लैंग्वेज में कर सकते हैं। अगर उर्दू में मजमून लिखना है तो ट्रिक का यूज़ करके तो आप आसानी से लिख ही सकते हैं, लेकिन अगर आप लोग को हिंदी में निबंध लिखना है फिर भी आप लोग इस ट्रिक का यूज़ करें और आसानी से हिंदी में भी आप लोग, हिंदी में तो और ज़्यादा आसान है क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट होते हैं जिनको उर्दू लिखने नहीं आता है, लेकिन हिंदी तो लिखने आता है ना, तो हिंदी में तो और आसानी से आप लोग इस ट्रिक का यूज़ करके निबंध खड़ा कर सकते हैं लिख कर। तो हिंदी में भी इसका यूज़ करें, इंग्लिश में भी यूज़ करें आसानी से।
किसी भी टॉपिक के ऊपर आप लोग को ऐसे लिखना है, बस एक एक सवाल आप अपने आप से करते जाइए और जो भी जवाब मिलेगा इंग्लिश में भी आप लोग ऐसे लिख कर खड़ा कर सकते हैं। तो बस मैं यही बताना चाहती हूँ कि इस ट्रिक का यूज़ किसी भी लैंग्वेज में आप लोग कर सकते हैं, उर्दू में भी करें, हिंदी में भी करें, इंग्लिश में भी करें, ठीक है। मैं बता रही थी टॉपिक त्यौहार में से कोई एक त्यौहार, त्यौहार में से सभी त्यौहार आप लोग कमांड कर लीजिएगा, और ख़ासकर रमज़ान, ईद हो गया, शब कदर हो गया, मुहर्रम हो गया, और उसके बाद से एक क्या मैं बताई थी बकरीद, ठीक है। तो ये चारों जो है ना टॉपिक पर आप लोग एक बार मजमून लिखकर पहले से ही प्रैक्टिस किए रहें। उसके साथ साथ मौसम पर, गर्मी या फिर बरसात या ठंड का मौसम, मौसम पर भी एक बार लिख लें, और तालीम पर भी हो सकता है कि पूछ दे, या फिर हमारा बिहार इस पर भी पूछ सकता है, नहीं तो ग्लोबल वार्मिंग, ग्लोबल वार्मिंग पर भी आप लोग एक बार प्रैक्टिस किए रहे मजमून लिखकर। ग्लोबल, ग्लोबल वार्मिंग क्या है, ग्लोबल वार्मिंग क्यों, कैसे, कब, कहाँ फ़ायदा और नुकसान, ठीक है। तो ये आप लोगों को ग्लोबल वार्मिंग पर भी जो है ना मजमून लिखकर एक बार प्रैक्टिस कर लेना है, ठीक है। ग्लोबल वार्मिंग आप लोग जानते हैं, लगातार पृथ्वी के टेम्परेचर में जो लगातार इजाफा हो रहा है, यानी कि बढ़ंती हो रही है ना, इसी को कहते हैं हम लोग ग्लोबल वार्मिंग। और वैसे भी मैं आप लोग को ग्लोबल वार्मिंग क्या है, ग्लोबल वार्मिंग खुद टेंथ क्लास में एक चैप्टर है जिसको पढ़ना है, वहाँ पर एकदम बेहतरीन ढंग से पढ़ाई हूँ। अगर आप लोग यूट्यूब पर सर्च भी करते हैं कि global warming by Muskaan ma'am, Muskaan में डबल ए रहेगा, M U S K double A N, global warming by Muskaan ma'am, अगर आप लोग यूट्यूब पर सर्च करते हैं तो आ जाएगा। ग्लोबल वार्मिंग आप आसानी से समझ सकते हैं और उस पर मजमून लिख सकते हैं। उसके अलावा एक और बात बताना चाहती हूँ, ग्लोबल वार्मिंग तो हो गया, गर्मी सर्दी बरसात जो भी है मौसम पर हो गया। और हाँ, एक और इम्पॉर्टेंट पॉइंट, कोरोना यानी कि कोविड नाइन्टीन पर आप लोग मजमून लिखकर प्रैक्टिस कर लीजिएगा, क्योंकि हो सकता है कि कोविड नाइन्टीन पर, कोविड नाइन्टीन पर भी पूछ दे, कोविड नाइन्टीन है क्या, तो आप लोग लिख सकते हैं कोविड नाइन्टीन क्या है। तो कोविड नाइन्टीन एक वबाई, आप यूँ कह सकते हैं, बीमारी को क्या कहते हैं उर्दू में, बीमारी को उर्दू में कहते हैं, एक मिनट, मर्ज़, हाँ। तो आप लिख सकते हैं कि कोविड नाइन्टीन एक वबाई मर्ज़ है, और कोविड नाइन्टीन का पूरा नाम आप लोगों को लिख देना है कोरोना वायरस डिजीज़ 2019। कोविड नाइन्टीन एक बीमारी है, ठीक है, और कोरोना वायरस जो है ना ये एक वायरस का नाम है, जबकि कोविड नाइन्टीन एक बीमारी है, ठीक है। कोविड एक बार बता देना चाहती हूँ मैं आप लोगों को, देखिए कोविड नाइन्टीन इस तरह से लिखा जाता है ना कोविड नाइन्टीन, तो ये कोवी का मतलब होता है को से कोरोना और वी से वायरस, ठीक है, इससे कोरोना हो गया, ठीक है, कोरोना, और ये जो वी आई है ना इससे वायरस हो जाएगा, ठीक है, और डी से डिजीज़ हो जाएगा, डी से डिजीज़ हो जाएगा, और नाइनटीन से टू, टू थाउजेंड नाइनटीन, नाइनटीन से टू थाउजेंड नाइनटीन हो जाएगा, क्योंकि ये 2019 में ही कोविड नाइन्टीन जो है ना ये बीमारी आई थी। तो आप लोग पूरा नाम लिख दीजिएगा। कोविड नाइन्टीन का जो पूरा नाम है वो है corona virus disease two two thousand nineteen. ये हो गया दो हज़ार उन्नीस, ठीक है। कहाँ से आया, कैसे ये फैला, कब, कहाँ, इसका फ़ायदा क्या है। फ़ायदा तो खैर कोविड नाइन्टीन का है नहीं, हाँ फ़ायदा आप लोग लिख सकते हैं। कोविड नाइन्टीन आया, उसके बाद से लॉकडाउन लगा और लॉकडाउन में सभी लोग घर पर थे, जिसके वजह से सबसे ज़्यादा मतलब जो है ना एजुकेशन सिस्टम पर ज़्यादा ध्यान दिया गया। मतलब जब से कोविड नाइन्टीन आया और लॉकडाउन लगा ना, मतलब एजुकेशन सिस्टम ऑनलाइन पढ़ाई होने लगी और काफ़ी मतलब एजुकेशन सिस्टम मजबूत हो गया, एजुकेशन सिस्टम में काफ़ी बढ़ंती हुई। तो ये आप फ़ायदा भी लिख सकते हैं। Covid nineteen lockdown, Covid nineteen बीमारी के कारण लॉकडाउन लगने की वजह से जो फ़ायदा है वो आप लोग लिख सकते हैं। उसके बाद बात आती है नुकसान की। कोविड नाइन्टीन बीमारी की वजह से कितना नुकसान हुआ है, खैर ये तो आप लोग जानते ही होंगे, कितने लोगों के, कितने लोगों की मौतें हो चुकी हैं और क्या-क्या हुआ है। लॉकडाउन लगा था तो क्या-क्या हुआ इस बीच, मतलब सब कुछ तो आप लोग आंखों से देखे हैं, सारी घटना आप लोग की आंखें, आंखों के सामने घटित हुई है, तो सब कुछ आसानी से आप लोग लिख सकते हैं। एकदम बैठकर अच्छे से बैठ जाना है और एक-एक बात को एकदम बढ़िया से सजा कर लिख देना है और आराम से आप लोग कोविड नाइन्टीन पर भी मजमून खड़ा कर सकते हैं लिखकर, अगर आप लोग के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे तो। तो जितना भी मैं इंपॉर्टेंट टॉपिक बताई वो सभी इंपॉर्टेंट टॉपिक पर एक बार इसी ट्रिक का यूज़ करते हुए मजमून लिखकर प्रैक्टिस ज़रूर कर लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। I hope आप लोगों को जो भी मैं ट्रिक बताई और जो कुछ भी आज के इस वीडियो में समझाई आप लोगों को समझ में आया होगा। अगर समझ में आया है तो वीडियो को लाइक तो बनता है, फटाफट वीडियो को लाइक कर दे और जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दे ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके, क्योंकि मजमून लिखना काफ़ी टफ काम होता है, स्टूडेंट बहुत ही टफ समझ लेते हैं इसको, लेकिन इसको बहुत ही आसान बनाकर बहुत ही आसान ट्रिक मैं आप लोग को बताई हूँ ताकि आप लोग आसानी से लिख सकें और आप लोगों को फुल मार्क्स मिल जाए, यानी कि आठ का आठ नंबर आप लोग के मुट्ठी में आ जाए। तो आप लोग वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें, ठीक है। अब अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। तो चलिए I hope आप लोग वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दिए होंगे। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर ऑन कर लीजिएगा, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो या फिर लाइव क्लास हो, नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे, ठीक है। आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।